हेलो एवरीवन, एक्स्ट्रा Knowledge में आपका स्वागत है। यहाँ पर आपको UP TET, C TET, super TET, UGC NET JRF और pgt अन्य सभी प्रतियोगी परीक्षाओं से संबंधित प्रैक्टिस सेट मिलेंगे। तो आज हम आपके लिए लाए हैं pgt समाजशास्त्र का लेक्चर नंबर थ्री, जिसमें आज हम चर्चा करेंगे समाजशास्त्र एवं अन्य सामाजिक विज्ञानों से उसका संबंध। तो आइए जानते हैं, जैसे कि समाजशास्त्र का अन्य सामाजिक विज्ञानों के साथ संबंध। तो जो कि समाजशास्त्र है ये स्वयं संपूर्ण सामाजिक विज्ञान नहीं है, अपितु सामाजिक विज्ञानों में से ये भी एक एक है, ठीक है, एक विज्ञान है। समाजशास्त्रीय ज्ञान अन्य सामाजिक विज्ञानों से किस तरह बौद्धिक विषयों के रूप में विशिष्ट एवं अलग है। अतः समाजशास्त्र अन्य सामाजिक विज्ञानों को समीप लाने का भी कार्य करता है। इसीलिए बर्न्स बेकर ने लिखा है कि समाजशास्त्र अन्य सामाजिक विज्ञानों की ना गृह स्वामिनी है ना दासी है, बल्कि बहन है। तो जो समाजशास्त्र है ये जो होता है, जैसे कि समाजशास्त्र जो होता है अन्य सामाजिक विज्ञानों से किस तरह संबंधित है, इसकी अगर हम देखें बात करें तो समस्त विज्ञानों का मुख्य उद्देश्य क्या होगा, कार्य और कारण के विषय की खोज करना, ठीक है। तो प्राकृतिक तथा जैविक घटनाओं के बीच जो भी विज्ञान इन नियमों की खोज करते हैं उन्हें प्राकृतिक विज्ञान कहा जाता है। लेकिन अगर इसके विपरीत बात की जाएगी तो जो विज्ञान मानव समाज में इस प्रकार के नियमों की खोज करते हैं तो उन्हें हम समाज विज्ञान कहते हैं। तो इसके अंतर्गत इतिहास, मनोविज्ञान, अर्थशास्त्र आदि इस श्रेणी में आते हैं जो सामान्य सामाजिक विज्ञान कहे जाते हैं, ठीक है। तो जो समस्त सामाजिक विज्ञान होते हैं वो मनुष्य के सामाजिक कार्य तथा सामाजिक व्यवहार पर केंद्रित होते हैं। विशेष सामाजिक विज्ञान जो होता है वो मानव क्रिया व व्यवहार के पक्ष विपक्ष का भी अध्ययन करता है, लेकिन साथ ही साथ सामान्य सामाजिक विज्ञान के नियमों के साथ समन्वय भी करता है, मतलब उनके कार्यों का अध्ययन भी करता है और उनका समन्वय भी करता है। अतः समाजशास्त्र जो होता है वो सामाजिक विज्ञानों से संबंध रखता है। इस प्रकार जो है, जैसे कि इसमें हम व्याख्या करेंगे कि किस तरह समाजशास्त्र अन्य सामाजिक विज्ञानों से संबंध रखता है या अंतर रखता है। तो पहले हम जानेंगे समाजशास्त्र एवं मानवशास्त्र के बारे में। तो समाजशास्त्र एवं मानवशास्त्र दोनों एक दूसरे से इतने घनिष्ठ रूप से संबंधित हैं कि क्रोबर ने इन्हें जुड़वा बहनें कहा है। तो ये पहला आपका क्वेश्चन बन जाता है कि समाजशास्त्र और मानवशास्त्र को जुड़वा बहनें किसने कहा है, तो वो क्रोबर ने कहा है, ठीक है। इसके बावजूद, इसमें समानता के बावजूद भिन्नताएं भी देखने को मिलती हैं, जैसे कि समाजशास्त्र मुख्यतः आधुनिक या विकसित समाज का अध्ययन करता है, जबकि मानव शास्त्र जो होता है वो आदिम या सरल समाज या जनजातीय व कृषक समाज का अध्ययन करता है। वहीं समाजशास्त्री सामाजिक घटनाओं का अध्ययन सामाजिक दृष्टिकोण से करते हैं और जो मानव शास्त्री होते हैं वो सांस्कृतिक दृष्टिकोण से सामाजिक घटनाओं का अध्ययन करते हैं। वहीं क्लूखॉन के शब्दों में अगर बात की जाएगी तो समाजशास्त्रीय दृष्टिकोण व्यवहारिक तथा वर्तमान की ओर उन्मुख है और, और मानव शास्त्रीय दृष्टिकोण विशुद्ध और भूत की ओर विकसित होता है। ठीक है, तो ये था आपका समाजशास्त्र और मानव शास्त्र में संबंध या फिर अंतर। और अगर फ्रेंड्स आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे Telegram चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया जाएगा। और अब आगे बात करते हैं समाजशास्त्र और मानव शास्त्र में अंतर या फिर संबंध। तो जो समाजशास्त्र एवं मानव शास्त्र दोनों जो हैं व्यवहारवादी विज्ञान के रूप में जाने जाते हैं। मनोविज्ञान व्यक्ति के मानसिक विचारों और अनुभवों का अध्ययन करता है और समाजशास्त्र एक सामाजिक विज्ञान जो कि समूह से संबंधित है उसका अध्ययन करता है। इस प्रकार हम देखते हैं कि मनोविज्ञान जो होता है वो समाजशास्त्र को घटक प्रदान करता है और समाजशास्त्र मनोविज्ञान को प्रभावक तत्व प्रदान करता है, क्योंकि समाजशास्त्र सामाजिक व्यवहारों का और मनोविज्ञान मानसिक क्रियाओं का अध्ययन करता है। ठीक है, तो मनुष्य की सभी व्यवहार जो होती है वो किससे संचालित होंगे? मानसिक क्रियाओं से संचालित होंगी। तो इस कारण व्यवहार का बाह्यतम रूप समाजशास्त्र का विषय और मानसिक रूप मनोविज्ञान का विषय होता है। तो ये इस तरह एक दूसरे से संबंधित होते हैं। और अगर बात की जाएगी समानता के बावजूद समाजशास्त्र के अंतर की, तो इनके बीच में दृष्टिकोणों का अंतर होगा। जैसे कि मनोविज्ञान का जो दृष्टिकोण होगा वो व्यक्तित्व होगा और समाजशास्त्र का जो दृष्टिकोण होगा वो सामाजिक होगा। अगर विधि के अंतर की बात की जाएगी तो मनोविज्ञान व्यक्ति को इकाई मानकर समाज से अलग उसका विश्लेषण करता है और समाजशास्त्र जो होता है वो व्यक्ति को समाज का एक अंग समझकर समाज पर उसकी तथा उस समाज की प्रक्रियाओं का अध्ययन करता है। और अगर आधार के अंतर की बात की जाएगी तो मनोविज्ञान में मनुष्य के व्यवहार का आधार मन तथा चेतना है और समाजशास्त्र में सामाजिक व्यवहारों का आधार समूह में रहने की प्रवृत्ति होती है। ठीक है, और विषय के आकार आधार पे अंतर देखा जाएगा तो मनोविज्ञान बतलाता है कि किस प्रकार सामाजिक अंतःक्रियाएं जैविक मनुष्य को सामाजिक बनाती हैं और समाजशास्त्र में इस बात का अध्ययन किया जाता है कि सामाजिक व्यवहार क्या है और वह समाज की रचना में किस प्रकार कार्य करता है। इस प्रकार इन विषय वस्तु में भी अंतर देखने को मिलता है। अब हम आगे बात करेंगे समाजशास्त्र और अर्थशास्त्र की। तो जो आपका समाजशास्त्र और अर्थशास्त्र के बीच में संबंध या अंतर की हम बात करेंगे तो अर्थशास्त्र मनुष्य की आर्थिक क्रियाओं का अध्ययन करता है। इस रूप में अर्थशास्त्र एवं समाजशास्त्र में संबंध होना स्वाभाविक है, क्योंकि कोई भी आर्थिक संबंध सामाजिक संबंधों का ही विशिष्ट स्वरूप होता है। मतलब अर्थशास्त्र सामाजिक व्यवहार के आर्थिक पक्ष का विज्ञान है। जैसे कि मान लें संपत्ति, तो इसका मूल केंद्र बिंदु क्या हो जाएगा? संपत्ति। संपत्ति जो होती है वो मानव की सभ्यता व संस्कृति का प्रगति के परिचय का सूचक होती है। संपत्ति को उत्पन्न किया जाता है, इसका विनिमय किया जाता है, इसके साथ इसका उपभोग भी किया जाता है। तो जो ये क्रियाएं होती हैं वो अर्थशास्त्र में उत्पादन, विनिमय, वितरण या उपभोग के रूप में मानी जाती हैं और इन्हीं प्रक्रियाओं के फलस्वरूप आर्थिक संबंधों का भी विकास होता है और ये आर्थिक संबंध मानव व्यवहार और मानव की सामाजिक क्रियाओं को भी निर्धारित करते हैं। इस तरह समाजशास्त्र और अर्थशास्त्र में संबंध देखने को मिलता है। लेकिन समाजशास्त्र और अर्थशास्त्र में संबंध होने के बावजूद भी इनमें कुछ अंतर देखने को मिलता है। जैसे समाजशास्त्र मनुष्य के संपूर्ण सामाजिक जीवन का अध्ययन करता है, जबकि अर्थशास्त्र मनुष्य के जीवन के एक विशिष्ट पक्ष मतलब आर्थिक पहलुओं का अध्ययन करता है। दूसरा, समाजशास्त्र शोध में निरीक्षण पद्धति, सामाजिक सर्वेक्षण विधि आदि पद्धतियों का प्रयोग करता है, जबकि अर्थशास्त्र आगमन और निगमन पद्धतियों का प्रयोग करता है। अब आइए जानते हैं समाजशास्त्र और इतिहास के बीच में संबंध या फिर अंतर। समाजशास्त्र एवं इतिहास संबंधों पर जी ई हॉवर्ड ने कहा है कि इतिहास अतीत का समाजशास्त्र है, जबकि समाजशास्त्र जो होता है वो वर्तमान का समाजशास्त्र है। मतलब कि इतिहास जो जैसे कि होता है मानव समाज के बीते हुए अध्ययन को इतिहास के अंतर्गत रखा जाएगा, ठीक है। प्रारंभ में मनुष्य किस प्रकार की जीवन व्यतीत करता था और उसके सामाजिक संगठनों का स्वरूप क्या था, किस प्रकार की विश्वास, प्रथाएं, परंपराएं, रीति रिवाज प्रचलित थे, इन सभी बातों को इतिहास के अंतर्गत जाना जाता है। इतिहास अतीत का अगर चित्र प्रस्तुत करता है तो समाजशास्त्र जो होता है वो अपने मंतव्यों व सिद्धांतों के प्रतिपादन के रूप में उपयोग करता है। तो इस प्रकार समाजशास्त्र व इतिहास एक दूसरे से संबंधित होते हैं और इन दोनों में अंतर भी देखने को मिलता है। जैसे कि इतिहास विशिष्ट सामाजिक घटनाओं का अध्ययन करता है और समाजशास्त्र सामान्य सामाजिक घटनाओं का अध्ययन करता है। इतिहास केवल तथ्यों का वर्णन करता है, जबकि समाजशास्त्र तथ्यों के वर्णन के साथ साथ उसका सुझाव भी देता है। समाजशास्त्र भविष्य की ओर संकेत करने की क्षमता रखता है, जबकि इतिहास जो होता है वो केवल इतिहास का ही निरूपण करता है। तो ये हो गया आपका समाजशास्त्र और इतिहास के बीच में संबंध और अंतर। अब आगे बढ़ते हैं समाजशास्त्र और दर्शनशास्त्र के बीच अंतर या संबंध। तो समाजशास्त्र और दर्शनशास्त्र एक दूसरे से घनिष्ठ रूप से संबंधित होने के बावजूद भी इन दोनों में भिन्नताओं को भी देखने को मिलता है। जैसे कि जैसे कि दर्शन के नैतिक नियम समाज की वास्तविक परिस्थितियों से संबंधित होते हैं। अगर इसको हम समझाएं तो जो आपका दर्शन शास्त्र का संबंध होता है वो नैतिक नियमों और मूल्यों के अध्ययन से होता है, परंतु यह नैतिक नियम और मूल्य भी समाज की वास्तविक परिस्थितियों से संबंधित होते हैं। नैतिक नियम व्यवहार का वह तर्क होते हैं जिनके अनुसार कोई व्यक्ति एक विशेष समाज के सदस्य होने के नाते कुछ व्यवहार को मान्यता देता है। तो मतलब आपका जो दर्शन शास्त्र होता है ये नैतिक नियमों में से ये बताता है कौन से नैतिक नियम आपके व्यवहार को मान्यता देते हैं और कौन से बहिष्कार करते हैं, क्योंकि समाज में उन्हें ही मान्यता दी जाती है जो समाज के अनुकूल होते हैं। तो दर्शन शास्त्र हमें यही बताता है कि कौन से नैतिक नियम हमें समाज के अनुसार मान्यता दे रहे हैं और कौन से बहिष्कार के योग्य हैं। तो इस तरह ये एक दूसरे से संबंधित होते हैं। और दर्शन शास्त्र एवं समाजशास्त्र के कार्यों में कुछ समानता देखने को मिलती है, जैसे कि दर्शन शास्त्र का कार्य जो होता है वो सामाजिक जीवन के मौलिक सिद्धांतों की व्याख्या करना होता है। समाजशास्त्री इन सिद्धांतों को समझ समझे बिना समाज जीवन की वास्तविक प्रकृति को नहीं समझ सकता। मतलब कि इन दोनों में समानता यही है कि दर्शन शास्त्र जो होगा वो सामाजिक जीवन के मौलिक सिद्धांतों की व्याख्या करेगा और समाजशास्त्री जो होते हैं जब तक कि इन मौलिक सिद्धांतों को नहीं समझेंगे तब तक कि वो वास्तविक प्रकृति को नहीं समझ पाएंगे। तो इस आधार पर ये दोनों एक दूसरे से समान होते हैं। वहीं समाजशास्त्र साधन पर बल देता है और जबकि दर्शन शास्त्र लक्ष्य पर बल देता है। तो मतलब ये जो साधन व लक्ष्य होते हैं ये एक दूसरे के विरोधी ना होकर परस्पर पूरक होते हैं, ठीक है। और इसी विषय पर दुर्खिम लिखते हैं कि हमारा पूर्ण विश्वास है कि किसी भी सामाजिक विज्ञान की तुलना में समाजशास्त्र दार्श-, दार्शनिक क्षेत्र में सबसे अधिक योगदान दे सकता है। इसके अतिरिक्त समाजशास्त्रीय चिंतन के स्वाभाविक विकास में भी दर्शन शास्त्र का सदैव प्रभाव बना रहेगा। दुर्खिम का यह कथन भी समाजशास्त्र और दर्शन शास्त्र के घनिष्ठ संबंधों को स्पष्ट करता है। अब आइए जानते हैं समाजशास्त्र व राजनीति शास्त्र में अंतर या संबंध। तो राजनीति शास्त्र तथा समाजशास्त्र कुछ वर्ष पूर्व एक ही विषय के अंतर्गत थे, लेकिन विशेषित ज्ञान के लिए आज के समय में इनका अस्तित्व अलग-अलग हो गया है। इसी कारण काम्टे ने लिखा है कि समाज व राजनीति को एक दूसरे के चित्र के दो पहलू बताया है। तो अगर क्वेश्चन में आ जाए कि समाज व राजनीति शास्त्र को एक चित्र के दो पहलू किसने बताया है, तो वो अगस्त काम्टे ने बताया है। तो अगर इसमें से क्वेश्चन बनेंगे तो क्वेश्चंस ऐसे ही बनेंगे, ठीक है। तो, अ, समाजशास्त्र को राजनीति शास्त्र से मनुष्य की सामूहिक राजनैतिक जागरूकता का परिचय प्राप्त होता है, इसीलिए दोनों का संबंध अनिवार्य एवं घनिष्ठ है। राजनीति शास्त्र राजनैतिक दृष्टिकोण से मानव का व्यवहार का अध्ययन करता है, जो कि समाज के व्यवहारों को प्रभावित करता है। तो मतलब राजनीति शास्त्र में राजनीतिक दृष्टिकोण में जो भी मानव के व्यवहार होंगे, लेकिन राजनीतिक दृष्टिकोण से भी जो व्यवहार किए जाएंगे वो समाज में किस तरह प्रभावित कर रहे हैं उसको भी तो देखा जाएगा। तो इस तरह राजनीति शास्त्र और समाजशास्त्र एक दूसरे के उद्देश्य को प्राप्त करने के लिए आगे बढ़ते हैं। लेकिन इनमें संबंध होने के साथ साथ इनमें भी अंतर देखने को मिलता है, जैसे कि क्षेत्र के रूप में अगर देखा जाए, विशेष क्षेत्र के रूप में, तो जो समाजशास्त्र जैसे इसमें दिया गया है सामान्य रूप या विशेष रूप, तो जो समाजशास्त्र का क्षेत्र होता है वो समाज का सामान्य रूप होता है, जबकि राजनीति शास्त्र जो होता है वो विषय क्षेत्र राज्य का एक विशिष्ट रूप होता है। क्यों? क्योंकि समाजशास्त्र समाज का विज्ञान है और राजनीति शास्त्र राज्य का राजनीतिक सामाजिक विज्ञान है। तो समाजशास्त्र सामान्य विज्ञान और राजनीति शास्त्र विशिष्ट विज्ञान के रूप में इसमें देखा जाएगा। और अगर बात की जाए विषय वस्तु की, तो जो कि इसमें दिया हुआ है सामाजिक प्राणी के रूप में और नागरिक के रूप में, तो जो समाजशास्त्र है वो सामाजिक प्राणी के रूप में मनुष्य का अध्ययन करता है, जबकि राजनीति के शास्त्र के रूप में मनुष्य का अध्ययन एक नागरिक के रूप में किया जाता है। वहीं अगर अंतर देखा जाए विस्तार के रूप में, तो मानव संबंधों का विश्लेषण करता है समाजशास्त्र जो होगा वो मानव संबंधों का विश्लेषण करेगा, जबकि राजनीति शास्त्र केवल राजनीतिक पक्षों का विश्लेषण करेगा। साथ ही यह शास्त्र जो होता है सुरक्षा, अधिकार एवं कर्तव्यों का भी ज्ञान कराता है, जबकि इसके विपरीत, जबकि समाजशास्त्र जो होगा इसके विपरीत सामाजिक कार्यविधियों को परिचित कराता है। तो ये हो गया इनमें संबंध व अंतर। अब आगे बात करेंगे समाजशास्त्र और नीतिशास्त्र के बीच में अध्ययन व संबंध। तो नीति शास्त्र बतलाता है कि कौन सा व्यवहार उचित है और कौन सा व्यवहार अनुचित है। जो व्यवहार उचित है वही नीति नीति शास्त्र के अनुसार अनैतिक है। इस प्रकार नीति शास्त्र समाजशास्त्र के लिए मान्यताओं को प्रस्तुत करता है। ठीक है, और इसके अलावा अतः ये दोनों जो विज्ञान है एक दूसरे के पूरक हैं। ठीक है, दोनों की विषय वस्तु इतनी मिली जुली सी हैं, उसके बावजूद भी इनमें कुछ अंतर भी देखने को मिलता है। जैसे समाजशास्त्र क्या है का अध्ययन करता है, जबकि नीति नीति शास्त्र क्या होना चाहिए का अध्ययन करता है। समाजशास्त्र यथार्थ का अध्ययन करता है और नीतिशास्त्र आदर्श का अध्ययन करता है। तो क्वेश्चन ये भी बन सकता है कि जैसे समाजशास्त्र यथार्थ का अध्ययन करता है तो नीतिशास्त्र किसका अध्ययन करता है, आपके चार ऑप्शंस दे दिए जाएंगे। तो आपको ये सब चीज़ें बहुत ही अच्छे ढंग से पढ़नी पड़ेंगी, जिससे कि आप वहाँ पे जो क्वेश्चन पुट हो तो आपको तुरंत उसका आंसर आ जाए। तो उसी तरह जैसे अगर हम बात करते हैं समाजशास्त्र का क्षेत्र जो होता है वो एक व्यापक क्षेत्र होगा, और अगर बात कर ली जाएगी नीति शास्त्र का क्षेत्र तो सीमित होगा। ठीक है, और नीति शास्त्र नैतिक व्यवहारों को अच्छे बुरे का मूल्यांकन करता है, जबकि समाजशास्त्र जो होता है वो समस्त मानव व्यवहारों का अध्ययन करके उसके अंदर निहित अंतर्निहित कारणों का भी पता लगाता है। ये हो गया इनमें अंतर। ठीक है, अब बात करते हैं समाजशास्त्र और जीवशास्त्र के बीच में क्या अंतर होगा। तो लीनी फील्ड का कथन है कि जैविक सिद्धांत की अनुपस्थिति में वैज्ञानिक समाजशास्त्र का अस्तित्व ही संभव नहीं है। तो उन्होंने ये बात बोली है। जैसे कि जीवशास्त्र के अनेक नियम जैसे प्रकृति चयन, अस्तित्व के संघर्ष, ये सब कहाँ लागू होंगे? होंगे तो समाज पे ही ला, लागू ना। तो समाजशास्त्र और जीवशास्त्र इस तरह एक दूसरे से संबंधित होंगे। उसके अलावा इन दोनों के बीच में अंतर भी होगा, जैसे कि समाजशास्त्र एक सामाजिक विज्ञान होता है, वहीं जीवशास्त्र एक प्राकृतिक विज्ञान होता है। जीवशास्त्र एक विशेष विज्ञान होगा, जबकि समाजशास्त्र एक सामान्य विज्ञान होगा। तो ये इन दोनों में अंतर भी देखने को मिलेगा। और फ्रेंड्स, आप लोगों को हमारे द्वारा लाया हुआ लेक्चर्स अगर पसंद आ रहा है तो प्लीज़ शेयर करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें। एंड अगर आपका कोई भी कमेंट हो तो हमें कमेंट बॉक्स में लिख करके आप बता सकते हैं। और thank you for watching my channel.